सुप्रभात छात्राः, नमो नमः। संस्कृत में स्टैंडर्ड नाइन चैप्टर नंबर हमारा है फिफ्टीन, Sudurlabha sarvamanorama vani. अब सबके मन को भाई ऐसी वाणी तो दुर्लभ है। इसका ट्रांसलेशन ऐसा होगा कि rare is the speech that wins over everybody's mind. हर एक को मन को भाई ऐसी वाणी बोलना तो असंभव है। यहाँ पर है कि संस्कृत में एक ऐसे है, आज हम ऐसे पढ़ेंगे। इस ऐसे के रचयिता है कि Pandit Charudatta Shastri is a well known name. आप ऐसे में अगर किसका नाम जानते हो संस्कृत में तो वो उसका सबसे अच्छा ना-, नेम के पंडित है, उसका नाम है Pandit Charudatta Shastri. He has a written beautiful collection of essays in Sanskrit called, called Prastar Vargini. Prastar Vargini नाम का इस-, इसका एक पुस्तक है जिसमें उसने बहुत सारे संस्कृत में ऐसे लिखे। Here is presented a an edited version. यहाँ पे एक एडिटेड वर्जन उसका दिया है जिसका नाम है his essay little sorry is essay title Sudurlabha sarvamanorama vani. इसका टाइटल क्या है कि सबके मन को भाए ऐसी वाणी तो दुर्लभ है। यहाँ पे हम लेसन स्टार्ट करेंगे हमारा। फर्स्ट है कि लोके यदस्तु एकस्म रोचते तदन तदन्यस्मै न रोचते इत्यतः विचित्र रुचि विचित्र रुचिरम संसार। आप जानते हो कि एक वर्ल्ड है पूरा, लेकिन यहाँ पे लोगों की अलग-अलग रुचि है, अलग-अलग टेस्ट है। विचित्र रुचि, रुचि से भरा पूरा ये हमारा संसार है। In this world the things that one like is not like by the other, so this world is full of people of various taste. यहाँ पे एक चीज़ एक को पसंद है तो दूसरे को पसंद नहीं, ऐसी वेरे-, वेरियस, अ, थिंग्स यहाँ पर भरी है पूरे संसार में। एकस्मिन् परिवारे जातानां समानं समाना समान आचार विचाराणां जनानां जनानाम् अपि भिन्न भिन्न रुचिर भवति। आप जानते हो कि सेम फैमिली में से आए हुए जन्मे हुए लोग होते हैं ना, तो भी उसके आचार और विचार में डिफरेंट होता ही है। किम पुनः विभिन्नेषु परिवारेषु उत्पन्ना जनानां वार्ता, फिर दूसरे परिवार से आए उसकी तो बात ही क्या करनी। इन दोनों लाइन में कहा गया है कि person born in the same family, आप जानते हो सेम फैमिली में तो having similar manner and thoughts also have different taste. What can be said of those born in the different kinds of family. अगर दूसरी फैमिली से आए तो उसकी तो बात ही क्या करनी। समान पितृकेषु पुत्रेषु कश्चित मधुरम रोचते। अब सेम फादर जिसके होते हैं ना, उसके डॉट उसके सन होते हैं तो उसमें से किसी को समवन लाइक अ स्वीट, किसी को स्वीट पसंद है। कश्चित लवणम समवन लाइक अ salty and someone किश्चित कश्चित च आल्मम रस्यति, और किसी को खट्टा पसंद है, समवन लाइक अ शोर। एवं ही किश्चित किश्चित काव्यम रचयति, कस्यचित् काव्यम रचयति, किसी को काव्य बनाना अच्छा लगता है, कस्यचित् नाटक, किसी को नाटक पसंद है, कस्यचित् शिल्पम, किसी को स्कल्पचर बनाना अच्छा लगता है, कस्यचित् च गणित, किसी को गणित अच्छा लगता है। यहाँ पे है कि समवन लाइक अ पोएट्री, किसी को पोएट्री बनाना चाहिए, समवन लाइक अ ड्रामा, किसी को ड्रामा पसंद है, someone like a sculpture and someone like a mathematics. एवं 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 एव कस्मैचित् शृंगार प्रियो प्रियो भवति, किसी को इसमें समवन लाइक अ श्रृंगार, किसी को श्रृंगार पसंद है, कस्मैचित् वीर, किसी को वीर रस पसंद है, कस्मैचित् करुण, समवन लाइक अ करुण, कस्मैचित् च हास्य रस एंड समवन लाइक अ हास्य रस। ये सारे रस है, नाइन रस से हमारे पूरे वर्ल्ड में नाइन रस है। इसमें से यहाँ पे तीन चार रस यहाँ पे किसी को श्रृंगार रस पसंद है, किसी को वीर रस पसंद है, किसी को करुण रस, किसी को हास्य रस। विरलाय कस्मैचित् जनाय बीभत्स रसो अपि रोचते इति नानाव्यतम रुचिनाम व्यवस्थितम भवति। कहीं रेयर केस में कोई ऐसे होता है का very rare person like a like a sentiment of the digest also, thus a variety of a liking is a established. यहाँ पे है कि हर एक चीज़ के अलग अलग रुचि और टेस्ट होता है। एवं सति एका एव वाणी सर्वस्य मानस्य संतु इस संत इसी तुम नार्हति। एवं ऐसे में किसी एक की वाणी सभी के मन को भा जाए ऐसा हो सकता नहीं, सभी के मन को सेटिस्फाई कर सकते ऐसा पॉसिबल नहीं है। This being the case, one particular type of the speech can not please the mind of all. सबके माइंड को पसंद आए ऐसी वाणी तो इम्पॉसिबल है। यह खलु आर्षेण संस्कारेण संस्कृतो भवति। रियली में अगर रियली में जो व्यक्ति संस्कार से भरा हुआ है वो हमेशा तस्मिन मृदु रुज्वी च वाणी रोचते। वो हमेशा जो संस्कार से भरा हुआ है, जो पॉजिटिव थिंकिंग वाला है, वो हमेशा मृदु आवाज में, सरल आवाज में अपनी वाणी का उपयोग करेगा। न तो कर्कशा कुटिला वा, ना वो हार्श वॉइस में बात करेगा और ना ही वो चीटर वॉइस में ऐसी बात करेगा। आगे है कि अतः एते सह वार्तावसरे एतादृशी वाणी एवं उचिता भवति। और हमेशा वो किसी के साथ कन्वर्सेशन करते समय अपनी ऐसी स्पीच का ही उपयोग करना वो उचित समझेगा।
परंतु एक यहाँ पे एक बात भी है कि परंतु यह जड़ दुर्व्यसनतर व्यसनरतः अलस च सेवक भवति तस्मै तस्याधिपः प्रायः कर्कशां वाणी वदति। परंतु अगर कोई सेवक, बराबर कोई सर्वेंट है, वो जड़ है, दुर्व्यसनी है, जड़ है, लेजी है एंड एविल हैबिट्स वाला है, तो उसके साथ उसका जो मास्टर होता है ना, वो हमेशा उससे कौन सी भाषा में बात करेगा, हार्श वॉइस में बात करेगा, क्योंकि कार्य च संयोजयति यानी स्वयं किमा प्रयोजनम च संपत्ति, क्योंकि उसको अपना कार्य कंप्लीट करना है और अपना जो प्रयोजन है, जो एम है, वो वहाँ पे उसको कंप्लीट करना है, इसीलिए वो उसके साथ किसकी आवाज़ में बात करेगा, तो कि हार्श वॉइस में बात करेगा। His master usually employs harsh word and the engages him in the word and get his own work done. अपना पूरा वर्क उसे कंप्लीट करवाने के लिए उसे हार्श वॉइस में बात करे, तभी वो आलसी और जो जड़ है बराबर वो व्यक्ति उसको काम करके देगा। नेक्स्ट उसके बाद है कि यलु यह खलु ईर्ष्याग्र ईर्ष्याग्रस्तो भवति तस्मै परस्य गुणानुवाद रोचते स्वस्य च गुणानुवादः। और जो ईर्ष्या से भरा हुआ व्यक्ति होता है ना, वो हमेशा दूसरों के दुर्गुण की बात करता है और खुद के गुण की बात हमेशा करता है। He, he, he who is indeed in envious like the description of the bad quality of other, दूसरों की बैड क्वालिटी बताएगा यहाँ पर, and description of his own, own virtues, और अपने यहाँ पे अच्छी, अच्छी क्वालिटी वो वर्णन करेगा। यह खलु सज्जनो भवति तस्मै परार परावादः कथमति न रोचते। और रियली में जो गुड पर्सन होता है वो कभी किसी दूसरे के बारे में दूसरे के बारे में बैड बोलेगा नहीं। यहाँ पे is does not like a speaking ill of others in any way, कोई भी समय पर वो दूसरे के बारे में इल बोलेगा नहीं। केचन असूयका भवन्ति ते हितम अपि अनुशासन न सहन्ते। और कई लोग ऐसे होते हैं कि दूसरे को, दूसरे का अनुशासन अपने ऊपर सहन कर सकते नहीं है। जो स, यहाँ पे एक देखा है कि जो जेलियस पीपल होते हैं, जो जेलसियस पीपल होते हैं ना, वो कभी भी किसी को ऊपर अपना, अपने ऊपर किसी का अनुशासन सहन कर सकते नहीं। तथे सर्वांग सुंदरम सरसम सुभाषितम अपि न संतो यस्य अल्पज्ञानम। और यहाँ पे जो जिसको लिटिल नॉलेज है, जिसको नॉलेज बहुत कम है ना, वो सुंदर जो ब्यूटीफुल हमारा सुभाषित हमारे थॉट होते हैं ना, उस, उसको भी वो सेटिस्फाई कर सकता नहीं, क्योंकि उसमें ज्ञान ही नहीं, अल्प ज्ञान है, इसलिए वो अच्छा थॉट या अच्छे विचार उसके माइंड को सेटिस्फाई कर सकते नहीं। यदि सर्वस्य मनोरमा वाणी न सकते वक्तुम तदा सभा मध्ये संगत्य समितो समुत्थाय किम तूष्णीम स्थेयम किम वा मिथ्या आख्येयम इति प्रश्नः।
अगर हम सबके मन को भावे ऐसी वाणी ना बोल सके तो क्या हमें किसी के साथ बैठने का या फिर किसी सभा में, किसी असेंबली में हा, हाजिर रहने का या फिर वहाँ पे कुछ ना बोलने का और फिर अनर्थ बोलने का या फिर विरुद्ध बोलने का, ये तो एक प्रश्न है। तो क्या हमें अगर अच्छी वाणी बोलनी ना आती तो हम कहीं जा नहीं सकते, किसी असेंबली में बैठ नहीं सकते, और अगर बैठ सकते तो फिर कुछ अनप कुछ गलत भी नहीं बोल सकते। तो यहाँ पे तो एक प्रश्न है कि it is if it is not possible to speak the language that will please the mind of all, सबके मान को भाई ऐसा। The question is, should one remain silent or should we make a false assertion? तो अत्रो अत्रो उत्तरम ददाति महाराज मनु। यहाँ पे महाराज मनु है वो एक आंसर देते हैं कि in this matter the great sage Manu gives a reply. यहाँ पे मनु महाराज है वो एक आंसर दे, रिप्लाई कर क्या देते कि सभा वा न प्रवेष्टव्या वक्तव्यम वा समझ समजसम अब्रुवम विब्रुवम वापि नरो भवति किली किलविषि। कहा जाता है कि अगर आप सबके मन को भाई ऐसे ऐसा वाणी अगर please the mind of the all, सबके मन को भाई ऐसी वाणी नहीं बोल सकते तो आप सभा में एंटर ही ना करो। और अगर सभा में आ जाते हो तो समझदारी पूर्वक अपना वर्तन करो, या फिर ना बोलना या फिर विरुद्ध बोलना, ये तो क्या होता है हमेशा पाप की निशानी हो जाती है। यहाँ पे उसको पापी कहलाते हैं। ना बोलना या तो, तो विरुद्ध दिशा में बोलना, तो उसको यहाँ पे का, क्या कहा जाता है, उसको पापी कहा जाता है। कि either the court must not be attend, आप उसको अटेंड ही ना करो, और the truth must be spoken, a man who either say nothing और स्पीक एडवर्सली बिकम सिनफुल। यहाँ पे अगर वो नहीं बोलता है या फिर विरुद्ध बोलता है तो ही बिकम अ सिनर, वो पापी कहलाता है। नेक्स्ट उसके बाद देखते हैं एवं व्यवहार अपि प्रभुता वाणी सर्वान् समान रूपेण संतोषयति। आप जो व्यवहार में, बिहेवियर में अथवा तो वार्तालाप में जो वाणी का उपयोग करते हैं वो सबके मन को एक साथ सेटिस्फाई कर सकती नहीं है। वस्तु वस्तुतः वस्तुतः Sudurlabha sarvamanorama vani। रियली में सबके मन को भाए ऐसी वाणी बोलना तो इम्पॉसिबल है। Rare is the speech that wins over everybody's mind. सबके मन को भाई ऐसी वाणी तो इम्पॉसिबल है। सर्व अपि जना विचक्षणाः विचक्षणाः न भवन्ति।
सर्वे अपि जना, यहाँ पे है कि ऑल पीपल है ना, वो विचक्षणा न भवन्ति, वो बुद्धिमान और अच्छे हो ऐसा जरूरी नहीं है, हर लोग अच्छा हो बुद्धिमान हो ऐसा जरूरी नहीं है। केचित मंदा इति वा, उसमें से कई लोग ऐसे होते जो मंद बुद्धि के होते। केचित अग्ना इति वा, और कहीं ऐसा होते जो अज्ञान होते, किसी को कुछ पता ही नहीं हो जाता। स्नेह स्नेह स्नेहपूर्ण वाणीम अपि भवितुम न पारयन्ति, और कई लोग ऐसे होते हैं कि अच्छी अगर आप प्यार भरी बातें करो तो वो भी उसके समझ में नहीं आते। कई लोग ऐसे होते, कई मंद बुद्धि के होते, कई अज्ञान होते, और कई लोगों को प्रेम पूर्वक की बातें भी समझ में आती नहीं है। एतादृशान जनान दृष्टा किम व्यवहारे वाणी प्रयोग परित्यज्य परित्य परित्यक्तव्यः नहीं नहीं। तो क्या ऐसे लोगों को देखकर हमें अपने व्यवहार में, अपने काम के व्यवहार में कई वाणी का प्रयोग नहीं करना चाहिए, छोड़ देना चाहिए? तो कि नहीं नहीं, इसके कारण हमें अपनी वाणी बोलना छोड़ना चाहिए नहीं। उसके बाद है मृगाः संतति यवः नोप्यन्ते, क्या वो एनिमल है ऐसा समझकर उसको जाने देना चाहिए? क्या कहते हैं कि यहाँ पर वो एनिमल है ऐसा सोचकर हमें सॉरी नोप्यते का मतलब होगा कि क्या वो एनिमल है ऐसा समझकर हमें आ, कोई ग्रो नहीं करना चाहिए, वो ग्रेन होते हैं, ग्रेन को ग्रो नहीं करना चाहिए ऐसा कह रहे कि मृगा संतति यवाह नोप्यते, क्या वो एनिमल है ऐसा समझकर हमें जो सीड्स है, ग्रेन्स है उसको ग्रो नहीं करना चाहिए? तो उपयन्ते एवं करना चाहिए, हमें करना ही चाहिए। वो सब प्राणी ऐसा समझकर हमें तो ग्रेन को ग्रो करना ही चाहिए ना। भिक्षुका संतति, भिक्षुका संतति स्थालियो नाधिश्रियन्ते, तो के अधिश्रियन्ते एव, वो क्या बिगर बेगर है ऐसा समझकर कि हम वेसल्स को स्टव पर नहीं चढ़ाएंगे? तो कि चढ़ाएंगे ना। एता स्वकीन सुरुचिण पूर्ण व्यवहारेण जनाः आनंदितुम संस्कृता वाणी एवं सतत प्रयोक्तव्याः। और हमेशा सबको मन को भाए, सबके मन को भाए और सबके मन को आनंदित करे ऐसी संस्कार पूर्ण वाणी हमें सतत बोलनी चाहिए अथवा तो प्रयोजन में लेनी चाहिए। यहाँ पे लास्ट में कहते हैं कि so only the refined speech should always always be used to please the people by our own behavior that world reflect our higher taste. बराबर, यहाँ पे सबके मन को भाई ऐसी आनंदित वाणी हमेशा हमें बोलना चाहिए। तो ये लेसन से हमें क्या बोध मिलता है कि सभी अलग-अलग प्रकार के होते हैं, टेस्ट भी सबका अलग-अलग होता है, लेकिन हमें अपने संस्कार से भरी संस्कृत संस्कार युक्त वाणी हमेशा का प्रयोजन में लेनी चाहिए। अस्तु।